नमस्कार, स्वागत है आप सभी का GYAN GANGA चैनल पर। हिंदू पंचांग के अनुसार पौष माह के शुक्ल पक्ष की एकादशी तिथि को Paush Putrada ekadashi का व्रत रखा जाता है। Paush Putrada ekadashi को वैकुंठ एकादशी या मुक्कोटी एकादशी के नाम से भी जाना जाता है। मान्यता है कि इस व्रत को पुत्रों के सुख के लिए रखा जाता है। मान्यता है कि इस व्रत को विधिपूर्वक करने से योग संतान की कामना पूर्ण होती है। पुत्रदा एकादशी व्रत को संतान की कष्टों से रक्षा करने वाला व्रत भी माना जाता है। आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि साल 2023 में Paush Putrada ekadashi कब है, एक या दो जनवरी को एकादशी की तिथि क्या रहेगी, व्रत की विधि क्या है, व्रत की कथा क्या है और पारण का समय क्या रहेगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज के वीडियो को। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और अभी तक आपने इसे सब्सक्राइब नहीं किया है तो आगामी एकादशी एवं प्रदोष व्रत की तिथियों की जानकारी प्राप्त करने के लिए आज ही मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि आपको मेरे वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। वीडियो अच्छा लगे तो उसे लाइक और शेयर करना बिल्कुल मत भूलिए। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। Paush Putrada ekadashi के दिन व्रती को सुबह जल्दी उठकर स्नान आदि से निवृत्त हो जाना चाहिए। उसके बाद स्वच्छ वस्त्र धारण करें, भगवान विष्णु का ध्यान करते हुए व्रत का संकल्प ले। घर के मंदिर में दीप प्रज्वलित करें, भगवान विष्णु का जलाभिषेक करें, भगवान विष्णु को पुष्प तुलसी दल अर्पित करें। पूरा दिन व्रत रखें, भगवान विष्णु को भोग लगाएं, विष्णु सहस्त्र नाम का पाठ करें, एकादशी व्रत की कथा को पढ़े या सुने, रात्रि जागरण करें, द्वादशी तिथि पर जरूरतमंद व्यक्तियों को भोजन कराएं और दान दक्षिणा देकर विदा करें। शुभ मुहूर्त में व्रत का पारण करें। साल 2023 में Paush Putrada ekadashi 2 january 2023 दिन सोमवार को है। 3 जनवरी को पारण यानी व्रत तोड़ने का समय रहेगा सुबह सात बजकर चौदह मिनट से नौ बजकर उन्नीस मिनट तक। पारण तिथि के दिन द्वादशी समाप्त होने का समय रहेगा रात के दस बजकर एक मिनट पर। एकादशी तिथि का आरंभ होगा 1 जनवरी की शाम सात बजकर ग्यारह मिनट पर, समाप्ति होगी 2 जनवरी की रात आठ बजकर तेईस मिनट पर। Paush Putrada ekadashi व्रत की कथा के अनुसार महिष्मती नाम के राज्य पर महाजीत नाम का एक राजा शासन करता था। इस राज के पास वैभव की कोई कमी नहीं थी, लेकिन उसकी कोई संतान नहीं थी, जिस कारण राजा परेशान रहता था। राजा अपनी प्रजा का भी पूर्ण ध्यान रखता था। संतान न होने के कारण राजा को निराशा घेरने लगी। तब राजा ने ऋषि मुनियों की शरण ली। ऋषि मुनियों ने राजा को एकादशी व्रत के बारे में बताया। राजा ने विधि पूर्वक Paush Putrada ekadashi व्रत का पूर्ण किया और नियम से व्रत का पालन किया। उसके पश्चात रानी ने कुछ दिनों बाद गर्भ धारण किया और 9 माह के बाद एक सुंदर पुत्र को जन्म दिया। आगे चलकर राजा का पुत्र श्रेष्ठ राजा बना। मेरे वीडियो में अंत तक बने रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। फिर मिलेंगे किसी नए वीडियो के साथ।